प्यारी बच्चियों, आज जीस वीडियो ते विच्च सी, छेमी क्लास ती पहली किरिया डिस्कस करांगे, जिसता ना है कुलनशील अते अकुलनशील पदार्था दा दियान करना, to study the soluble and unsoluble substances. So dear students, इससे लिए साननों जो समान चाहिदा है, वो है तिन कच्च दे गलास, जिस दे विच असी पाणी लेना है, सेंट जिसनों असी रेट केंदे हा, चौक पवडर अते नमक, प्यारी बच्चियों सपनों पहला असी, जो सड़िकोले देत है, उसनों असी पाणी दे विच ए नहीं कुल दी है, इसता मतलब ए है के, ए, अकुलंड शील्पदार्त है, जिसनों असी अन्सॉलिबर सब्स्टांस केंदे हा, रेट पाणी दे विच नहीं कुल दी है, आओ, होण असी चौक पवडर नो पाणी दे विच कोल के देख दे हा, के के विदा है, जदों असी जो चौक पाउडर है वो पार्शली सॉलिबल है मतलब के पूरी तरह पाणी देविच नहीं कोल दा है इसते कुलन तो बाद कुछ आनश रह जान देहां जो पाणी देविच नहीं कोल देहां अते ए गलास थे थल्ले दे नाल लग जान देहां प्यारे बच्चेओ आओ होन पाणी देविच असी नमक नु कोल देहां जदो असी पाणी देविच नमक नु कोल देहां ता देखो की हुंदा है जदो असी पाणी देविच नमक नु पाया अते इसनु असी हिलों देहां ता स्टेर करन दो बाद असी देख्या है के पाणी बेच नमक चंगे तरां कुल गया है अते ग्लास बिल्कूल पार दर्शी हो गया है इस जा मतलब ए है कि जो नमक है ओ पाणी देविच कुलनशील है जिसनों असी कुलनशील है जो चौक है ओ पाणी देविच पार्शली सॉलिबल है प्यारी बच्यों नमक पाणी देविच पूरी तरां कुल गया है इसलिए एक कुलनशील पदार्थ है जिसनों असी पाणी देविच कुल जन्दा है उसनों असी इंगलिश विच सॉलिबल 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 भोल देविच अते जो पाणी देविच नहीं कुल दा है उसनों असी अकुलनशील पदार्थ जा Unsoluble सब्स्टांस केंदे हां प्यारे बच्चों इसे तरह चिननी पाणी दे विच कुलंशील है लकड़ दा ब्रादा सरों दा तेल नारियल दा तेल मिट्टी दा तेल ए सारे पाणी दे विच अकुलंशील हन प्यारे बच्चों मैंनू उमीद है कि आप सब नू कुलंशील अते अकुलन शील पदार्था देवारे विच पता लाग गया होवेगा। और इसे तरह दियां इंट्रस्टिंग वीडियो से ले इस चैनल लूँ लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब जरूर करो जी तन्वाद।